नवश्कार दोस्तो, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि Factory Reset से Delet Whey Photos & Videos को कैसे recover करें अगर आपके Factory Reset से Photos & Videos लिडिज हो गई है और आप अपने Delet Whey Photos & Videos को recover करना चाहते हैं वापिस लाना चाहते हैं तो कैसे लाएंगे आज बाप को ये बहुत शानदार मेटड बहुत शानदार तरीका बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप भी अपने स्मार्ट फोन में फैक्टरी रीसेट से डिलिट वे फोटो और वीडियो को रीकवर कर सकते हैं वापिश ला सकते हैं चलिया आज की ये वीडियो को सुरू कर लेते हैं दोस्तों ये वीडियो काफी इनफॉर्मेटिव रहने वाली है आपके लिए बहुत शदा फायदे बंद रहने वाली है तो आप मारे चैनल की ये वीडियो को लाइक एन सेर जरू करें चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और ऐसी ही informative वीडियोज, ऐसी ही knowledgeable वीडियोज, ऐसी ही ग्यानवर्दक वीडियोज मैं इस चैनल पर आपके लिए लाने वाला हूँ जो बहुत ही जदा आपके काम आएगी तो दोस्तों आप मारी वीडियो को completely जरूर देखें तो चलिया आज की वीडियो को सुरू कर लेते हैं लेकिन अगर अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराए तो यह आप मारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें इस वीडियो को आइगन से और ज़रू करें तो आइए देखते हैं आज की ये वीडियो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि डिलीट हुए आपके बेकप्स को आपके से रीकवर करेंगे अगर आपका बेकप डिलीट हो चुका है और आप अपने स्मार्टफोन के अंदर फैक्टरी रीसेट से डिलीट हुए डेटाज को कंटेंट को वापिस लाना चाहते हैं रीकवर करना चाहते हैं तो आप अमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली जरूर देखें आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने स्मार्टफोन के अंदर डिलीट हुए डेटाज को कंटेंट को कैसा रीकवर करेंगे तो चलिया आज की वीडियो को सुरू कर लेते हैं लेकिन अगर अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराएं तो आप मारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें इस वीडियो को लाइगन सेयर जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास वीडियो को जरूर पहुचा है क्योंकि ऐसी ही informative वीडियोस ऐसी ही knowledgeable वीडियोस ऐसी ही ग्यानवर्दक वीडियोस मैं इस चैनल पर लाता रहता हूं जो बहुत ज़्यादा काम आती है आपके लिए बहुत ज़्यादा फाइदे बन रहती है तो आप मारे चैनल की वीडियोस को कम्प्लीटली जरूर देखे तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने चैनल पर जाना है तो हमारा फोन कुछ इस टाइब से आ जाएगा और यहाँ पर हमारे पास एक उप्शन आएगा बेक अप एंड रीस्टोर का बेक अप एंड रीस्टोर वाले उप्शन पर हमें क्लिक करना है तो यहाँ पर हमारे सामने हमारा जो डेटा है वो content कुछ इस type से हमारे सामने यहां पर open हो जाता है और अब हमें हमारे data को recover करना है तो यहां एक option हमें देखने को मिलता है restore data का restore data वाले option पर हमें click करना है तो हम हमारे smartphone के अंदर data को restore कर पाएंगे इस पर click करना है और हमारा data यहां restore की process में चलेगा और हम हमारे data को restore करेंगे तो यहां पर एक option हमें देखने को मिलता है यहां पर यहां पर देख सकते हैं कि यहां हमारा phone का यह backup आराए इस backup पर हम click करेंगे वे कः ख्रम जैसे ही किःकरेंगे तो हमारे पास बेकप यहां 2.14 GB का बेकप हमें यहां पर देखने को मिलता है जिसमें हमारे कॉल का बेकप, हमारे मेसेज का बेकप, हमारे कॉंटेक्ट का बेकप हमारे यहां पर हर तरह का जो बेकप है वो बेकप हमें यहां पर देखने को मिल रहा है अब इसमें से हमें केवल और केवल बेकप माना की कुछ ना कुछ बेकप चीए तो हमें चीए माना की कॉंटेक्ट का ही बेकप चीए तो हमने कॉंटेक्ट को सलेट कर लिया और नीचे रीस्टोर वाले उप्शन पर हमने क्लिक करा restore वाले option पर जैसे ही हम click करेंगे तो यहां से हमारा contact यहां से restore हो जाएगा contact हमारा restore होने में तोड़ा लंबा process लगेगा लेकिन हमारा contact यहां से restore हो जाएगे इस तरह से आप अपने photos, videos, contact, data हर चीज को recover कर सकते हैं अगर आपके smartphone से delete होए content को data को recover करना चाहते हैं तो इन easy steps को follow करिए और आप भी अपने smartphone के अंदर data and content को recover कर सकते हैं तो दोस्तों आपको यह video कैसी लगी आई होप अगर आपको यह video अच्छी लगी हो पसंदाई हो तो video को like and share जरू करें चनल को subscribe जरू करें और ऐसे ही चनल की वडियो को completely जरूर देखें